Hello everyone, welcome back to your favourite channel definitesuccesspathshala. मैं हूं आपकी Biology mentor doctor Ritika Bhardwaj. आज का ये जो सेशन है, this is the third lecture for our ongoing chapter that is living world. Living world के थर्ड लेक्चर में हम आ गए हैं, जहां हम डिस्कस करने वाले हैं टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज। लेकिन उससे पहले मैं बता देना चाहती हूं, जो स्टूडेंट्स पहली बार ये लेक्चर देख रहे होंगे या जो स्टूडेंट्स अभी अभी जस्ट न्यूली हमसे ऐड हुए होंगे, कि यहाँ पर definitesuccesspathshala पर आपको सारे ही लेक्चर्स, सारे ही स्टडी मटेरियल, नोट्स सब कुछ मिलता है फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अगर आपने अभी तक नहीं किया है सब्सक्राइब तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना है और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है। चलिए तो अब हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, जहां हम बात करने वाले हैं टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज की। What are these taxonomic categories? अगर हम टैक्सोनॉमी अच्छे से समझ गए हों तो हमें टैक्सोनॉमिक कैटेगरी बहुत अच्छे से समझ में आता है। तो टैक्सोनॉमी में हमने ये पढ़ा था बेसिकली एकदम सिंपल लैंग्वेज में कि जो टैक्सॉन होते हैं यानी कि छोटे-छोटे ग्रुप्स होते हैं ऑर्गेनिजम्स के, वो बनाए जाते हैं under taxonomy considering few characters जिनके बेसिस पर हम इन ग्रुप्स को बनाते हैं। तो ये जो डिफाइंड वे है, डिफाइंड तरीका है इन ग्रुप्स को बनाने का, that is called as taxonomy, right. तो टैक्सॉन टैक्सोनॉमी तो हम समझ गए, लेकिन टैक्सोनॉमिक कैटेगरी बनाने का मतलब है छोटे-छोटे ग्रुप्स बना देना, छोटे-छोटे टैक्सॉन बना देना। So taxonomic category is is defined as the formation of group of organism in increasing or decreasing order starting from kingdom to species. अब ये kingdom to species वाला कंसेप्ट क्या है, ये क्या कहता है, uh, ये मैंने आपको अपने लास्ट सेशन में इंट्रोड्यूस करवा दिया था कि ये क्या कैटेगरीज हैं, लेकिन हम उसको एक बार और समझ लेते हैं कि what is it. तो let's take it that way. मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू टैक्सोनॉमिक कैटेगरी समझाने की कोशिश करती हूँ। देखो, let's say कि हम किसी इंस्टीट्यूट में हैं, लाइक like हमारा definitesuccesspathshala. तो definitesuccesspathshala is a big name, is is an entire institute जहाँ पर हम जहाँ पर आपको different different zones of work होते हुए मिलेंगे। यानी कि स्टूडेंट्स का एक ग्रुप मिलेगा, एक टीचर्स का ग्रुप मिलेगा, ऑनलाइन और ऑफलाइन स्टूडेंट्स दोनों ही मिलेंगे। साथ ही साथ हमारे जो टीचर्स हैं उनके अलावा हमारे पास जो कंटेंट प्रिपेयर करेंगे, जो टाइप करेंगे, जो आपके क्वेश्चन पेपर्स बनाएंगे, जो आपके एनालिसिस करेंगे, वो टीम अलग है जो ये काम करती है। उसके बाद yes of course the one who help out in everything, हमारे वो भैया दीदी लोग जो हमें हर चीज़ में हेल्प uh, करते हैं कि हमारे रूम में सब चीज़ें प्रॉपर हैं या नहीं, पानी प्रॉपर है या नहीं टीचर के पास पीने के लिए, स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। सो uh, Keeping it all clean and everything. तो हमारे पास छोटे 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 कैटेगरीज हैं हर चीज़ के, और छोटी कैटेगरीज से हम बड़ी कैटेगरी की तरफ जाते हैं। जैसे पहले हम ऐसा मान लें, let's talk about one small group, we'll talk about each group, है ना। तो मान लीजिए एक छोटा ग्रुप है, एक हम, अच्छा हम बात करते हैं किससे बेटा, डीएस से ही बात चालू करते हैं, definitesuccess pathshala से, है ना, यहाँ से ही हम स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर फिर और छोटे ग्रुप्स हैं, वो छोटे ग्रुप क्या हैं, स्टूडेंट्स, ठीक है, वो छोटे ग्रुप क्या हैं हमारे, मान लेते हैं स्टूडेंट्स के, ठीक। स्टूडेंट्स में से भी फिर और ग्रुप्स हैं हमारे पास, तो offline students as well as online student. फिर हमारे पास कौन सा ग्रुप है, फिर ये तो एक हायरार्की हो गई, ये एक हायरार्की हो गई। इसके ऊपर हमारे पास और कौन सा ग्रुप है, तो हमारे पास टीचर्स का ग्रुप है, हमारे पास कंटेंट, कंटेंट क्रिएटर्स का ग्रुप है, फिर हमारे पास हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हेल्पिंग हैंड्स हैं। तो पूरे एंटायर डीएस में हमारे पास इतने सारे छोटे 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 ग्रुप्स हैं अंदर, है ना। तो दिस इज दी कैटेगरी। लेकिन एक बड़ा ग्रुप है जो कि ये है। और फिर क्या होता है, अच्छा आप इसमें देखोगे तो डीएसपी में तो सब, सभी कुछ आ गया, सारे ग्रुप्स आ गए, टीचर का भी ग्रुप, स्टूडेंट का भी ग्रुप, कंटेंट वालों का भी ग्रुप, भैया दीदी लोगों का ग्रुप जो हमें हेल्प कर रहे हैं, हमारे मैनेजमेंट का ग्रुप जो हमें हेल्प कर रहे हैं। तो इसके अंदर बहुत छोटे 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 ग्रुप्स हैं, राइट, सही है। तो ये जो है ये सब क्या है, ये सब बेटा कैटेगरीज हैं। क्या हैं ये सब, क्या हैं, कैटेगरीज हैं। और कंप्लीट, अभी तो हमने सिर्फ कैटेगरी की बात करी, लेकिन इस कैटेगरी को क्या हम रैंक वाइज जमा सकते हैं? हाँ बिल्कुल जमा सकते हैं। अब हम इसको रैंक वाइज कैसे जमाएंगे? लेट्स से कि डीएस में, डीएस में किसी स्टूडेंट को, किसी स्टूडेंट को नोट्स चाहिए थे, ठीक है, नोट्स चाहिए थे जो उसने एब्सेंट होने के कारण नहीं मिल पाए उसे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स किसको अप्रोच करें? सबसे पहले तो क्लास में हमारे कोऑर्डिनेटर्स हैं जो क्लास में रहते हैं, जो क्लास की चीज़ें देखते हैं, तो पहले लेवल पर उनको कोऑर्डिनेट किया। मान लेते हैं कि उनने नहीं सुना, तो फिर इन्होंने कोऑर्डिनेट किया दूसरे लेवल पर अपने टीचर को कोऑर्डिनेट किया। हो सकता है टीचर बिजी हो जाए या टीचर के कहने के बाद किसी ने ध्यान नहीं दिया या किसी रीज़न से टीचर तक भी बात नहीं बनी, नोट्स नहीं मिले। फिर और किससे बात करें, तो फिर जाके आप सब्जेक्ट एचओडी से बात कर सकते हो।
कि मैडम हमको नोट नहीं मिले हैं या सर हमको नोट्स नहीं मिले हैं, यहाँ भी बात नहीं बनी तो और हायर कैटेगरी पे गए। हायर कैटेगरी क्या है? हमारे बैच कोऑर्डिनेटर्स। तो हमारे बैच कोऑर्डिनेटर्स तो पूरे, अ, उसका ध्यान रखते हैं ना, पूरे बैच का ध्यान रखते हैं। कोई प्रॉब्लम है तो वहाँ तक बात जाएगी। मान लो वहाँ पे भी बात नहीं बनी तो फिर कहाँ जाएंगे? वैसे तो देखो यहीं बात बन जाएगी, है ना, it is about D S, लेकिन मैं सिर्फ समझाने के लिए ये एग्जाम्पल दे रही हूँ, don't take it seriously, इतना नहीं बोलना पड़ता है, ठीक है, लेकिन हाँ टू मेक you understand. तो फिर अब बैच कोऑर्डिनेटर के पास बात गई, बैच कोऑर्डिनेटर से अगर बात नहीं बनी तो फिर कहाँ जाओगे? बैच कोऑर्डिनेटर से अगर बात नहीं बनी तो फिर आप किससे बोल सकते हो? आप बोल सकते हो उनके ऊपर जो भी टीचर्स हों। फिर आप कहीं, अ, जो मैनेजमेंट में जो लोग टाइम टेबल वगैरह बनाते हैं, आप एक बार उनसे बात कर सकते हो, है ना, जो ये सारी चीज़ें देख रहे हैं, जो कन्वे कर सकते हैं आपका मैसेज, आपको प्रोवाइड करा सकते हैं what ever is required. और अगर वहाँ पे भी बात नहीं बनी तो हम हाईएस्ट कैटेगरी, मान लो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, कि मेरी कोई बात ही नहीं सुन रहा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, ऐसा वैसे कभी नहीं होगा, टेक्निकली सिर्फ आपको समझाने के लिए है कि this is level 1, take it as level, ठीक है। तो ये लेवल 1, ये लेवल 2, 3, 4, 5। तो क्या हुआ कि एक हायरार्की फॉर्म हो गई। यहाँ पे आपको छोटे से बड़े तक एक हायरार्की दिख रही है। क्या दिख रही है? हायरार्की, हायरार्की मिल रही है। तो हायरार्की कैसे बनी? छोटे-छोटे ग्रुप्स को जब हम अरेंज कर देते हैं लेवल वाइज, तब हायरार्की बनती है। देखो इससे पहले जो हमने बात करी थी वो हमने किसकी बात करी थी? हमने छोटे-छोटे छोटे-छोटे ग्रुप्स की बात करी थी। और ये ग्रुप्स क्या हैं? ये ग्रुप्स हैं हमारे टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज। इन कैटेगरीज को अगर हम ऑर्डरली, ऑर्डर वाइज जमा दें, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो that is called as hierarchy. अच्छा, अब इसका हम प्लांट्स में एग्जाम्पल कहाँ ले सकते हैं? प्लांट्स में आप इसका एग्जाम्पल कैसे ले सकते हो? Let me tell you that, okay. तो हम प्लांट्स में इसका एग्जाम्पल कैसे ले सकते हैं, हम उसकी बात करते हैं, या एनिमल्स में कैसे ले सकते हैं। तो अगर हम दुनिया में सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करें बेटा, तो हमने लिविंग ऑर्गेनिजम्स के कुछ कैरेक्टर्स पढ़े थे। वो कैरेक्टर्स क्या थे कि लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो उसमें ग्रोथ मिलेगी, है ना, ग्रोथ के साथ साथ उसमें आपको कॉन्शियसनेस मिलेगी, मेटाबॉलिज्म मिलेगा, रिप्रोडक्शन का प्रोसेस मिलेगा। ये सारे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हर लिविंग ऑर्गेनिज्म में देखे जाते हैं, चाहे वो एनिमल हो चाहे वो प्लांट हो। लेकिन क्या प्लांट और एनिमल को आप एक ग्रुप में रख सकते हो? नहीं रख सकते। क्या आप प्लांट्स के अंदर भी जो छोटे-छोटे ग्रुप्स होते हैं, जैसे एल्गे होता है, आप अभी आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ोगे, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, वो सब अलग-अलग कैटेगरीज हैं, लेकिन they all come under plant. इसी तरीके से एनिमल में, अ, आप समझ लो एक इंसेक्ट हो या लायन हो या टाइगर हो या एक कोई भी बैक्टीरिया, एवरी बैक्टीरिया को इंक्लूड नहीं करेंगे, है ना, वो प्रोकैरियोट यूकैरियोट में चला जाएगा। लेकिन हाँ, बाकी जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं एक्सेप्ट दी प्लांट, वो सब कुछ तो एनिमल्स में ही आते हैं। तो भी जो एनिमल्स है और जो प्लांट है, ये कौन सी कैटेगरी हो गई? ये ब्रॉडर कैटेगरी हो गई। तो सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को हम सबसे पहले एक बड़े ग्रुप के अंदर रखते हैं, सबसे पहले हम इनको बड़े ग्रुप के अंदर रखते हैं, ठीक है। तो वो बड़ा ग्रुप कौन सा हो गया बेटा? वो बड़ा ग्रुप हो गया पूरा का पूरा किंगडम। वो बड़ा ग्रुप कौन हो गया? पूरा का पूरा किंगडम। किंगडम के बाद जो नेक्स्ट ग्रुप होता है, अभी मैंने लास्ट क्लास में भी बताया था, फाइलम, फिर होता है kingdom, phylum, class, order, family. ये सब बहुत बड़े बड़े सर्कल्स हो गए। एक मिनट, हाँ, will not get the enough space, तो मैं इन सर्कल्स को थोड़ा छोटा कर लेती हूँ। सबसे पहले हो गया हमारे पास किंगडम, ठीक है, फिर हो गया फाइलम, फिर हो गया क्लास, फिर हो गया ऑर्डर, फैमिली, जीनस और फिर species. That is how it goes. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है बेटा, see this is for the kingdom, ठीक, किंगडम, फिर होता है फाइलम, फिर होता है क्लास, ऑर्डर, फैमिली, फिर होता है जीनस और फिर होता है बेटा स्पीशीज, ठीक है। तो सबसे बड़ा ग्रुप कौन है? Kingdom. So kingdom is the largest group, largest group जिसमें आपने सारे ही ऑर्गेनिज्म को रख दिया, लेकिन आपने बहुत लेस स्पेसिफिक कैरेक्टर्स देखे थे। आप बहुत स्पेसिफिक नहीं गए कि प्लांट है तो कौन सा प्लांट है, अच्छा इसका रिप्रोडक्शन कैसे हो रहा था, अच्छा इसमें कॉन्शियसनेस किस टाइप की थी, आपने ये सारी चीज़ें नहीं देखी। आपने देखा कि भाई ग्रीन है, सेल वॉल प्रेजेंट है, तो ये तो सभी में मिलेगा। हाँ, चेंजेस आएंगे लेकिन later on with the smaller smaller group. तो सबसे बड़े ग्रुप में तो जनरल कैरेक्टर्स, आप जनरली बहुत सारी बातें कर सकते हो। एक जनरल कैरेक्टरिस्टिक जो होता है प्लांट का, आप उन सबको मिला करके प्लांट बोल रहे हो ना, तो सिर्फ considering the general characters will be your kingdom. और फिर धीरे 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 जनरल कैरेक्टर्स कम और जो आपके स्पेसिफिक कैरेक्टर्स हैं वो ज़्यादा होते जाएंगे। तो यहाँ पर एक तो ये लार्जेस्ट ग्रुप है और स्मॉलेस्ट ग्रुप फिर कौन सा हो गया? स्मॉलेस्ट ग्रुप हो गया बेटा स्पीशीज का। This will be your smallest group, ठीक। उसके बाद यहाँ पर मोर जनरल कैरेक्टर्स, ठीक है, यहाँ पर आपको मैक्सिमम जनरल कैरेक्टर्स मिलेंगे और स्पेसिफिक कैरेक्टर्स कम होंगे। लेकिन स्पीशीज के केस में आपको क्या मिलेगा? स्पीशीज के केस में आपको मिलेंगे less general characters, less general characters. General characters कम मिलेंगे, स्पेसिफिक कैरेक्टर्स ज्यादा मिलेंगे। और पूरे इस कंसेप्ट में होता क्या जाता है, as we go from, as we grow from higher to lower category, हम जैसे जैसे हायर से लोअर कैटेगरी की तरफ जाते हैं वैसे वैसे हमारे जनरल कैरेक्टर्स कम होते जाते हैं और हम और स्पेसिफिक होते जाते हैं। तो एक एग्जाम्पल तो मैंने आपको अपनी क्लास वाला दिया, दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको और दे सकती हूँ। ये मैंने आपको एक बार और दिया था जब मैंने फर्स्ट, अ, या सेकंड लेक्चर आपको दिया था कि मान लो, मान लो ये आपका घर है, ठीक है, ये आपका, अरे हम्म, ये लेट्स से पिंक कलर का घर है। किसका है पिंक कलर का घर, है ना, ये पिंक कलर का घर है। अब इस घर में सारी चीजें हैं। एक रूम में, लेट्स से इस घर के एक रूम में आपने अपने रख दिए हैं बेटा फूड आइटम्स, फूड आइटम्स एक जगह आपने रख दिए हैं अपने स्टडी आइटम्स, एक जगह आपने रख दिए हैं अपने क्लोथ्स, ठीक है, ये सब कुछ एक जगह रखा है। घर में सब कुछ है, घर में सब कुछ है, है ना, किंगडम में सब कुछ ही है। लेकिन अब उसको स्पेसिफाई करेंगे तो ये एक अलग रूम में, ये एक अलग रूम में, ये एक अलग रूम में, बोलो हाँ ऐसा ही होगा। तो फिर आपने और स्पेसिफाई किया तो आपने फाइलम अलग रख दिया, फूड अलग रख दिया, स्टडी में क्लास की चीजें अलग रख दी, क्लोथ्स में आपने ऑर्डरली क्लोथ्स को जमा दिया। अब लेकिन ये जहां अब इनसे, इनसे भी और छोटे कैरेक्टर्स बनेंगे, तो जैसे आप फूड के लिए जाओगे तो कुछ फूड ऐसे हैं जो आप किस में रखोगे, फ्रिज में रखोगे, कुछ ऐसे हैं जो आप एयर टाइट कंटेनर्स में रखोगे, एयर टाइट कंटेनर्स में रखोगे, वहां पर आपने और छोटी कैटेगरी बना दी। सिमिलरली स्टडी में आप जाओगे तो आप अपनी बुक्स एक तरफ रखोगे, आप अपनी स्टेशनरी एक तरफ रखोगे, आप अपने बैग एक तरफ रखोगे। तो देखो इस स्टडी में भी बहुत सारे छोटे-छोटे ग्रुप्स बन गए। ऐसे ही क्लोथ्स में जाओगे तो आपके डेली वाले क्लोथ्स आप एक तरफ रखोगे, यूज्ड वाले एक तरफ रखोगे, वॉश वाले एक तरफ रखोगे। तो ये आपने क्या करा, बड़े से छोटी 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 कैटेगरी बना दी। बड़े में सब कुछ था, छोटी कैटेगरी कैसी होती गई, स्पेसिफिक होती, होती चली गई, और स्पेसिफिक और स्पेसिफिक। ऐसा ही होता है किसमें, ऐसा ही होता है टैक्सोनॉमिक कैटेगरी में। टैक्सोनॉमिक कैटेगरी में आप जो छोटे-छोटे ग्रुप्स हैं उनको अरेंज करते हो ऑर्डरली, इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर दोनों में ही हम बात कर सकते हैं। बेसिकली हम बात करते हैं किंगडम से स्पीशीज की तरफ जाने की। किंगडम के बाद kingdom, phylum, class, order, family, genus and species. एक चीज जो अलग है कि अगर मैं यहाँ एग्जाम्पल प्लांट्स का ले लूँ या मैं जब कभी भी प्लांट्स की बात करूँगी तो फाइलम ना लिख के I will always mention the word division. तो फाइलम की जगह डिवीजन यूज होता है in case of plants, in case of plants. और अगर फाइलम लिख रही हूँ तो इसका मतलब मैं किसकी बात कर रही हूँ, फाइलम लिख रही हूँ किसके केस में, एनिमल्स के केस में, ठीक है। एनिमल्स के केस में you will use the word phylum, plants के केस में you will use the word division. तो किंगडम हो गया, फाइलम हो गया, class, order, family, genus and species. अब आती है बात पूरी की पूरी स्पीशीज पे। स्पीशीज कैसी होती हैं, स्पीशीज क्या होती हैं। अच्छा, स्पीशीज पर जाने से पहले I hope जो हमारा टैक्सोनॉमिक कैटेगरी है उसका कंसेप्ट आपको क्लियर होगा। सबसे पहले आप ये वाला कंसेप्ट लिख लीजिए, फिर मैं आपको टैक्सोनॉमिक कैटेगरी के बारे में आगे की चीज़ें भी मेंशन करवा देती हूँ, है ना। तो कीप, अ, इसका स्क्रीनशॉट रख लीजिए फटाफट से। ओके, then अब हम बात करते हैं किसकी, इनको डिफाइन करने की, ठीक है। So this one is defined as, taxonomic category is defined as sequence, sequence of categories arranged in an increasing, increasing or decreasing order, decreasing order, order starting from, starting from kingdom to species or vice versa। ठीक, आप एक डिफाइन, आप कैसे डिफाइन करते हो टैक्सोनॉमिक कैटेगरी को? एक वो सीक्वेंस है जहां पर कैटेगरीज को अरेंज किया जाता है। आप इंक्रीजिंग ऑर्डर में भी कर सकते हैं, डिक्रीजिंग ऑर्डर में भी कर सकते हैं, और it will start from kingdom to species या वाइस वर्सा। मतलब कभी-कभी आप इसको स्पीशीज से किंगडम आता हुआ भी देखोगे, तब क्या होगा, स्पीशीज छोटा ग्रुप है तो छोटे से बड़ा होता चला जाएगा अगर आप स्पीशीज से किंगडम की तरफ जाओगे। अगर आप किंगडम से स्पीशीज की तरफ आओगे तो क्या होगा, बड़े ग्रुप से छोटे-छोटे ग्रुप्स का फॉर्मेशन होगा। Now these categories, these group of organisms are called what? They are called taxonomic categories. इसमें भी जो किंगडम है that is the highest category, species जो है वो सबसे लोएस्ट कैटेगरी है। लोएस्ट कैटेगरी मतलब सबसे स्मॉलेस्ट कैटेगरी, स्मॉलेस्ट ग्रुप है, ठीक है, जिसमें सबसे ज़्यादा स्पेसिफिक कैरेक्टर्स मिलेंगे। जनरल बात करें तो जनरल चीज़ें ज़्यादा कहाँ मिलेंगी, किंगडम में मिलेंगी, ठीक है। सो लेट्स राइट इट, मैं यहीं लिख देती हूँ इसको इरेज करके, है ना। पहले तो आप ये वाला एग्जाम्पल मेंशन कर सकते हैं, these are nothing but categories. ये हमने क्या बनाई थी, कैटेगरीज बनाई थी। खैर ठीक है, तो हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं it always goes from kingdom, kingdom, phylum, ठीक है, kingdom, phylum, class, order, family, genus and then species. बहुत सारी बुक्स में आपको स्पीशीज के बाद सब स्पीशीज भी मिलेगा, लेकिन दैट इज नॉट रिक्वायर्ड। आप स्पीशीज तक का ही याद करें। और फिर आप जब भी इसको लिखेंगे तो आप हमेशा कैसा लिखेंगे, आप इसमें ये ज़रूर मेंशन कर लीजिएगा कि it will always move from kingdom to phylum, phylum to class, फिर ऑर्डर, फिर फैमिली, फिर जीनस और फिर स्पीशीज, ठीक है, इस तरीके से मूव करेगा। और next point that you need to understand, that you need to write is kingdom is the largest group, and largest group है इसीलिए उसमें क्या होगा, with more, with the highest number of general characters, ठीक है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप मेंशन कर लेंगे, that says, that says as we move from kingdom, kingdom to species, number of specific, मतलब स्पेसिफिसिटी बढ़ती जाती है, number of specific characters keep on increasing. Specific characters बढ़ते चले जाते हैं, स्पेसिफिसिटी आती है, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है that you will keep in mind. All right, ये हो गया आपका फर्स्ट, ठीक। आप पहले इसको लिख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
डन, ओके। अब ये जो छोटी-छोटी कैटेगरीज फॉर्म होती हैं, है ना, ये जो छोटी-छोटी कैटेगरीज फॉर्म होती हैं, हम यहाँ पर एक मिनट ऐड कर लेते हैं। दी कैटेगरीज और the categories और group formed under classification is called the category. ठीक है, अच्छा फिर ये हो गया, तो द ग्रुप्स फॉर्म्ड लिख दो अंदर सिर्फ, the groups formed under classification. ये जो आप क्लासिफिकेशन कर रहे हो उसमें जो छोटे-छोटे ग्रुप्स बनेंगे वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है कैटेगरी। एंड दी कैटेगरीज, जो छोटी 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 कैटेगरीज हैं, and the categories arranged into different levels. Categories को हम क्या करते हैं, अलग-अलग लेवल्स में अरेंज करते हैं, हायर टू लोअर। कैसे अरेंज करते हैं, हायर, हायर टू लोअर, ठीक। And these categories together form taxonomical hierarchy. ये छोटी-छोटी कैटेगरीज बन गई, एक कैटेगरी किंगडम थी, एक कैटेगरी फाइलम है, एक कैटेगरी क्लास है, एक ऑर्डर है, एक फैमिली है, एक जीनस है, एक स्पीशीज है। ये जितनी भी कैटेगरीज हैं इन सबको मिला दिया जाए और ऑर्डरली अरेंज कर दिया जाए, चाहे इंक्रीजिंग ऑर्डर में करें चाहे डिक्रीजिंग ऑर्डर में करें, तब जाके उन्हें मिलाकर हम क्या कहते हैं, taxonomic categories. The categories constitute what? Taxonomical, taxonomical hierarchy. Is that clear? ये वाली बात क्लियर हुई? ठीक। तो हमने क्या बात करी अभी तक, हमने ये बात करी टैक्सोनॉमिक कैटेगरी में कि दुनिया में जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं उनका प्रॉपर क्लासिफिकेशन करने के लिए, ध्यान से सुनना ये बात, उनका प्रॉपर क्लासिफिकेशन करने के लिए हमने ग्रुप्स बना दिए। और हमने ग्रुप्स को कैसे रखा, सारे प्लांट का एक ग्रुप। अब उसमें से धीरे-धीरे स्पेसिफिसिटी हम चालू करेंगे, कौन किसका डिवीजन है, फिर कब कौन सा ऑर्डर है, कौन सा वाला जीनस, फैमिली, अ, स्पीशीज, ये सब कुछ हम क्या करेंगे, एक ऑर्डर में अरेंज करेंगे। लेकिन बड़ा ग्रुप किसका था, प्लांट का था।
ऐसे ही बड़ा ग्रुप किसका था? एनिमल का था। अब उसमें से हम ह्यूमंस वाली स्पीशीज एक अलग हो गई, तो वो स्पीशीज कौन सी है? सबसे छोटी कैटेगरी। अच्छा, अगर आप इसको, आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, एक एग्जाम्पल ये भी है, ध्यान से सुनना, कि हमने जब लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करी थी, हमने जब लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात की थी, उस वक्त हमने कहा था कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स में कुछ कॉमन कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे कि मेटाबॉलिज्म, ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, कॉन्शियसनेस। लेकिन उसमें से हमने कहा था कि एक ह्यूमन ही है जो कि क्या है, सेल्फ कॉन्शियस है। हमने ये कहा था कि एक ह्यूमन ही है जो सेल्फ कॉन्शियस है, बाकी, बाकी सारे सिर्फ कॉन्शियस है। तो rest all organism, rest all organisms are only conscious. Conscious सब लोग हैं, कॉन्शियस सब हैं, उसमें से ह्यूमन सिर्फ सेल्फ कॉन्शियस है। तो जब हम ह्यूमन की स्पीशीज की बात करेंगे तो ये उसका एक स्पेसिफिक कैरेक्टर हो गया ना, जो सब में नहीं था। सब में क्या था? कॉन्शियसनेस। तो हमने और जनरल से जब हम स्पेसिफिक बनाते जाते हैं ग्रुप्स को, तो वो किंगडम से स्पीशीज की तरफ जब जाते हैं, किंगडम सबसे बड़ा ग्रुप, स्पीशीज सबसे छोटा ग्रुप, ऐसे करके कुछ कैटेगरीज फॉर्म होती हैं। कैटेगरीज को हम ऑर्डरली अरेंज कर दें तो फिर वो क्या कहलाती है, मतलब लेवल्स में अरेंज कर दें तो फिर वो क्या कहलाती है, टैक्सोनॉमिक हायरार्की। फिर वो क्या कहलाती है, टैक्सोनॉमिक हायरार्की। तो ये हो गई आपकी कैटेगरी, ये हो गई आपके कैटेगरी। कौन सी कैटेगरी बेटा? Taxonomic category. और ये वाला नेक्स्ट हो गया आपका टैक्सोनॉमिकल हायरार्की। डन। अब आप इतना नोट कर लीजिए। Alright, so the next is about the categories. ये वाली बात हम नोट करेंगे। इससे पहले मैं आपको कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स और बता देती हूँ विच आर इंपॉर्टेंट। तो देखिए, अगर हम बात करें किसकी, कैटेगरी की, कैटेगरी की, तो कैटेगरी एक्चुअली में क्या है? Category is referred to as unit of classification. Category is referred to as unit of classification. ठीक, एक क्लासिफिकेशन में एक छोटा सा यूनिट उसकी कैटेगरी है, लेकिन it comprise of a rank. इसमें एक टैक्सॉन, एक रैंक होती है। तो जो टैक्सॉन है, जो टैक्सॉन है या फिर रैंक है, जो टैक्सोनो, टैक्सॉन यानी कि ग्रुप है या रैंक है, वो किसकी, वो किसका, अ, किसको रेफर कर रही है? It is the unit. अम, क्या होता है, हमने ग्रुप बनाया तो वो ग्रुप कैटेगरी बन गई। कैटेगरी जो है वो क्लासिफिकेशन का एक यूनिट है। मतलब मेरे पास बहुत सारी चीज़ें थी, मेरे पास बहुत सारी चीज़ें थी वाला एग्जाम्पल कहाँ गया?
ये वाला मेरे पास घर में बहुत सारी चीज़ें थी, मैंने उनको धीरे-धीरे करके क्या करा, कैटेगराइज करा, और हर एक कैटेगरी, हर एक रैंक जो है, हर एक ग्रुप जो है वो क्लासिफिकेशन का एक यूनिट है। मतलब इसको जमाना ही तो क्लासिफिकेशन कहलाया, इसको जमा लेना ही तो क्लासिफिकेशन कहलाया। क्लासिफिकेशन यानी कि क्लासिफाई कर देना, और फिर इनको अगर मैं रैंक वाइज जमा दूं कैटेगरी को, that is also a unit of classification. तो आप ये वाला एग्जाम्पल भी नोट कर लीजिए और उसके बाद हम आगे चलते हैं किस पे, अबाउट द रैंक और टैक्सॉन। ओके, तो रैंक और taxon represent, represent a unit of classification. दूसरा, हम ये तो जान चुके हैं कि सबसे बड़ा ग्रुप कौन सा है, किंगडम। तो सबसे स्मॉलेस्ट ग्रुप, स्मॉलेस्ट कैटेगरी जो होती है वो कौन है, it is the species. Smallest category species की होती है, और ये जो टॉपिक है स्पीशीज का, ये है भी बड़ा इंपॉर्टेंट। तो smallest category is of species, all right. और ये जो हमने पूरा क्राइटेरिया किया है ना, all these living organisms are categorized unto, sorry, into the various groups, and those various groups are kingdom, phylum, class, order, family, genus and species. So all living organisms, all living organisms are classified into, into kingdom, phylum, class, order, family, family, फिर genus, फिर species. So these two are again the important points कि हमने जितने भी living organisms हैं उन सबको क्या कर दिया है, कैटेगराइज कर दिया है into these various groups. ये वाले जो ग्रुप्स हैं इनको बेटा हमें याद करना है, इनको हमें क्या करना है, याद करना है, ठीक। ये सारे ग्रुप्स। अब एक बात आती है कि जब हमने इतने सारे ग्रुप्स बना लिए थे, इतने सारे भी नहीं, मतलब हम, अ, बहुत, अ, इनिशियली बात करते हैं, मैंने क्लासिफिकेशन करने को दिया, आपने चीज़ों को आइडेंटिफाई कर लिया, आइडेंटिफाई करने के बाद आपने ग्रुप बना लिए, मैडम ये खाने की चीज़ है, ये स्टडी की चीज़ें हैं, ये कपड़े हैं, तो ये हमने ये आइडेंटिफाई कर लिया था। फिर हमने उन्हें हमें स्मॉलर कैटेगरीज में डालने की क्या ज़रूरत पड़ी?
यानी बात यह है कि अगर हमने बड़ा ग्रुप बना लिया था, एक बड़ा लार्जेस्ट ग्रुप बना लिया था हमने, हाईएस्ट रैंक हाईएस्ट कैटेगरी जो बना ली थी किंगडम, यानी कि हम बोलते हैं प्लांट्स और एनिमल्स की, तो फिर हमें उसके छोटे ग्रुप्स क्यों बनाने पड़ गए? द रीजन बीइंग, जब बहुत बड़ा ग्रुप होता है तो आप ऑर्गेनिजम्स के बीच में उनके बीच का रिलेशनशिप फाइंड आउट नहीं कर सकते हो with respect to the other taxon. मतलब मैं इस ग्रुप में जो ऑर्गेनिज्म रख रही हूँ उनका रिलेशनशिप मुझे किसी और ग्रुप के साथ फाइंड आउट करने में एक कॉम्प्लेक्सिटी होगी। इस कॉम्प्लेक्सिटी की वजह से हमने क्या किया, छोटे-छोटे ग्रुप्स बनाए और फिर जो सबसे स्मॉलेस्ट ग्रुप था वो था स्पीशीज, जिसको हम नेक्स्ट डिस्कस करने वाले हैं। सो, आपने इसको नोट कर लिया होगा, ये वाले पॉइंट को, ठीक है। देन आपने इसको नोट कर लिया होगा, ये तो एक एग्जाम्पल था और फिर एक ये एग्जाम्पल था। नेक्स्ट टॉपिक इज स्पीशीज, तो आप नेक्स्ट टॉपिक डाल लीजिए, दैट इज स्पीशीज। एक्चुअली हम स्पीशीज से पढ़ना चालू करेंगे, यानी कि हम पहले स्पीशीज पढ़ेंगे, फर्स्टली इसको पढ़ेंगे, उसके बाद जीनस पे, फिर फैमिली पे, order, class, phylum and kingdom, इस तरीके से हम वहां से पढ़ते हुए आएंगे, छोटे ग्रुप से बड़े ग्रुप की तरफ, ठीक है। तो अगर हम स्पीशीज की बात करें तो बेटा स्पीशीज का मेन सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है कि स्पीशीज़ के अंदर जितने ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर ना फंडामेंटल सिमिलैरिटीज़ होती हैं, मतलब जो चेंज नहीं हो रही हैं, है ना, और एकदम स्पेसिफिक हैं। So species comprise of organisms, species comprise of organisms with fundamental fundamental similarities. Species में वो ऑर्गेनिजम्स हैं जिनके बीच में बहुत फंडामेंटल सिमिलैरिटी हो, और it is the smallest unit of classification, smallest unit of classification. यानी कि जब हमने बेटा क्लासिफाई करना चालू किया ऑर्गेनिजम्स को तो सबसे छोटा ग्रुप तो स्पीशीज का ही बना था। बोलो हाँ सही बात है। अच्छा, इसमें सबसे बड़ा योगदान जो था वो किसका था बेटा? वो था सर मेयर का, Ernst Mayr. Ernst Mayr sir जो थे, इन्होंने बेसिक कंसेप्ट ऑफ स्पीशीज समझाया था। क्या समझाया था? कंसेप्ट ऑफ स्पीशीज समझाया था। जैसे हमने कार्लस लीनियस सर की बात करी थी फर्स्ट लेक्चर में, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट थे जिन्होंने बहुत सारा कंट्रीब्यूशन दिया towards classification, towards taxonomy, towards systematics. लेकिन वैसे ही अर्नस्ट मेयर सर भी हैं जिन्होंने बहुत सारा कंट्रीब्यूशन दिया। एक्चुअली अगर वो स्पीशीज़ को डिफाइन नहीं कर पाते तो हमें कभी पता ही नहीं चलता कि चीज़ें कैसे वर्क कर रही हैं, कैसे कैटेगराइज हुई हैं, कैसे रैंक बनी है, कैसे हायरार्की बनी है, राइट right? तो अर्नस्ट मेयर सर ने कंसेप्ट ऑफ स्पीशीज दिया था और उसमें उन्होंने कुछ बेसिक बातें बोली थी। वो बेसिक बातें क्या थी कि आप एक स्पीशीज के अंदर क्या-क्या देखते हो, कौन से कैरेक्टर्स देख के आप ऑर्गेनिजम्स को स्पीशीज के अंदर डाल सकते हो। तो उन कैरेक्टर्स में क्या-क्या चीज़ें आई थी, लेट्स डिस्कस अबाउट दैट। तो उन्होंने पहली चीज़ बताई थी कि बेटा उनके अंदर होना चाहिए मॉर्फोलॉजिकल मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटी, मतलब भाई देखने दिखाने का और दिखावे का ज़माना है। तो उन्होंने कहा कि बाहर से देखकर ही अगर हम सिमिलैरिटीज़ आइडेंटिफाई कर लें और उन ऑर्गेनिजम्स को हम स्पीशीज़ में रख दें तो बस ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो उन्होंने पहली चीज़ बोली कि वो मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर होने चाहिए ऑर्गेनिजम्स। फिर उन्होंने बोला कि स्पीशीज़ के हर ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनके पास इंटरब्रीड करने की क्षमता होनी चाहिए, यानी कि एक ही स्पीशीज़ के दो मेंबर्स आपस में रिप्रोडक्शन कर सकें, इंटरब्रीड कर सकें इन अ नेचर। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तो interbreeding in nature, interbreeding in nature, जो आपस में इंटरब्रीड कर सकें। तीसरा उन्होंने कहा था कि ये जो स्पीशीज के ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड होते हैं। इसका क्या मतलब होता है, मैं पहले लिखती हूँ फिर समझाती हूँ। थर्ड पॉइंट था they should be reproductively isolated, reproductively isolated. इसका मतलब ये था कि मान लीजिए हमने यहाँ पर दो कैटेगरीज ले ली, एक स्पीशीज ये है और एक स्पीशीज ये है। Let's say this is species A, this is species A and this is species B, ठीक है। यहाँ के मेंबर्स के अंदर क्या-क्या होना चाहिए, मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटी होनी चाहिए, ठीक है। मैं इसको सीधा-सीधा लिख देती हूँ, नहीं तो फिर टेढ़ा ही टेढ़ा दिखेगा, है ना। चलो, इसके अंदर क्या-क्या होना चाहिए, इसके अंदर होना चाहिए मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटी। दूसरा इसके अंदर क्या होना चाहिए, ये इंटरब्रीड करना चाहिए, मतलब कि ए स्पीशीज के दो मेंबर आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं, सेम कैरेक्टर्स बी भी एक स्पीशीज है, सेम कैरेक्टर बी में भी जाएंगे। अब ये जो थर्ड पॉइंट है ना, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड, इसका मतलब क्या है वो सुनो। इसका कोई मेंबर, ए स्पीशीज का कोई मेंबर बी स्पीशीज के किसी मेंबर के साथ रिप्रोडक्शन जो है वो नहीं कर सकता। इसका मतलब ये होता है रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड रहना। एक स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म आपस में ही सिर्फ रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, एक स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म दूसरी स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म के साथ रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते। That is called as reproductively isolated. तो कहने का मतलब क्या हुआ कि ए स्पीशीज के दो ऑर्गेनिज्म आपस में क्या कर सकते हैं, रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, और यही का यही हम कॉपी पेस्ट कर देते हैं किसमें, स्पीशीज बी में। सेम कैरेक्टर्स है ना, ये अलग स्पीशीज ये अलग, लेकिन इन दोनों के बीच में कभी भी रिप्रोडक्शन बेटा नहीं हो सकता, रिप्रोडक्शन नहीं हो सकता। अगर होगा भी तो फर्टाइल ऑफस्प्रिंग पैदा ही नहीं हो सकते, वैसे तो रिप्रोडक्शन होगा ही नहीं। तो रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड मतलब ये आपस में ही रिप्रोड्यूस करेंगे, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड होती है कोई भी स्पीशीज। ऐसा समझाया था किसके बारे में, स्पीशीज के बारे में। फिर कुछ एग्जाम्पल्स पर आएंगे, लेकिन एक जो ऑथेंटिक एनसीईआरटी की डेफिनेशन है वो स्पीशीज के लिए याद करना जरूरी है। तो what does that, uh, definition says, आपको याद करने में प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि वहां मैं कैरेक्टर्स पढ़ा चुकी हूँ। Species is a group of individual या पॉपुलेशन। स्पीशीज एक ऐसा ग्रुप है जो इंटरब्रीड कर सकता है नेचर में, बोलो हाँ इंटरब्रीड कर लेगा, फिर प्रोड्यूस कर सकता है फर्टाइल ऑफस्प्रिंग। जैसे अगर हम हॉर्स की और डोंकी की बात करें तो दोनों के रिप्रोडक्शन से म्यूल बन रहा है, तो वो म्यूल स्टेराइल है, वो फर्टाइल नहीं है। Only when the organism is going to produce fertile offspring. तो नेचर में रिप्रोड्यूस करा, फर्टाइल ऑफस्प्रिंग करा, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड है from members of other species, दूसरे स्पीशीज के साथ रिप्रोडक्शन नहीं करेंगे। फिर से पढ़ोगे तो समझ में आएगा। Species is a group of individual और population which interbreed in nature, हमने बात की इंटरब्रीड कर सके आपस में, reproduct, uh, and produce fertile offspring. Reproduction तो हुआ, रिप्रोडक्शन करने के बाद जो ऑफस्प्रिंग बना वो भी रिप्रोड्यूस करने योग्य होना चाहिए, वो भी फर्टिलाइज, फर्टिलाइजेशन कर पाए इस योग्य होना चाहिए। तो reproduce, sorry, produce fertile offspring and are reproductively isolated from members of other species. यानी कि मैं एक स्पीशीज हूं तो मेरा दूसरे स्पीशीज के साथ रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन है, मतलब हम सिर्फ अपनी स्पीशीज में ही रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, दूसरी स्पीशीज में रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। इट्स जस्ट लाइक, uh, मान लो कि एक, uh, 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 एक मैंगो, ठीक है, और दूसरा हम ले लेते हैं एप्पल मे बी। तो मैंगो में और एप्पल में ये दोनों आपस में रिप्रोड्यूस करके कुछ नया क्यों नहीं बना लेते? नहीं बना सकते हैं? बना सकते हैं। कब बना सकते हैं? आर्टिफिशियली आप करवाना चाहो। जैसे बेटा एक एक्सेप्शन, एक एग्जाम्पल होता तो नहीं है इसका, बट आपको समझाने के लिए कि बेटा जो टोमेटो होता है, टोमेटो टमाटर सबने खाया है, ओके, टोमेटो जो होता है उसको आप फ्यूज कर सकते हो क्या पोटैटो के साथ? पोटैटो के साथ फ्यूज कर सकते हो? नहीं कर सकते।
Actually it is not possible, लेकिन आर्टिफिशियली लोगों ने ऐसा कराया और फिर बनवा दिया था बेटा क्या, पोमैटो। ये आप आगे पढ़ोगे अपने ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है, इकोलॉजी वाले यूनिट में। तो ऐसा हो सकता है, कब ऐसा सिर्फ हो सकता है बेटा आर्टिफिशियली। कैसा हो सकता है बेटा? आर्टिफिशियली, नेचुरली नहीं हो सकता। नेचुरली क्या होगा, टोमेटो टोमेटो में, पोटैटो पोटैटो में, मैंगो मैंगो में, एप्पल एप्पल में ही रिप्रोड्यूस करेगा। एप्पल और मैंगो साथ में रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। तो एक स्पीशीज दूसरी स्पीशीज के साथ रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती रिप्रोडक्टिवली। दोनों स्पीशीज अपने अपने में रिप्रोडक्टिव क्या हैं, आइसोलेटेड हैं। Species is a group of individual और पॉपुलेशन एक ऐसा ग्रुप है जहां पर ऑर्गेनिजम्स आपस में ब्रीड कर सकते हैं नेचर में, और ब्रीड करने के बाद जो उनकी प्रोजेनी होगी, यानी कि जो बच्चे होंगे उनके, वो भी कैसे होने चाहिए बेटा, फर्टाइल होने चाहिए, and they are reproductively isolated from members of other species. ये डेफिनेशन बड़ी ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। फिर आती है बात बेटा एग्जाम्पल्स की, फिर बात आती है एग्जाम्पल्स की, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स में हमने मैंगो पढ़ा था, याद होगा आपको, जल्दी से मुझे लिख के बताओ कमेंट्स में कि मैंगो का बोटानिकल नेम हमने क्या पढ़ा था। और जब हमने ये हमने कब पढ़ा था वो भी बता देती हूँ, जब हमने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर रखा था, पढ़ा था। और अब बेटा देखो ऐसे ही चीज़ें याद रहेंगी जब हम बार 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 चीज़ों को रिवाइज करेंगे। अगर हम चीज़ों को रिवाइज नहीं करेंगे तो डेफिनेटली हम क्या करेंगे, भूल जाएंगे चीज़ों को। और अगर हम भूल जाएंगे तो बोटानिकल नेम तो हमें प्रैक्टिस से ही याद होने हैं, भूलने से काम थोड़ी ना चलेगा। तो जल्दी से मुझे बताओ कमेंट्स में लिख के मैंगो का बोटानिकल नेम। अब देखो इसको ढूंढ के नहीं बताना है, पता चला कि मैडम अभी रुको अभी बता देते हैं, हम तो करेंगे गूगल और अभी बता देंगे, नहीं ऐसे नहीं, याद करना है। आपकी बुक्स में ये सब दिए हुए हैं। एंड I hope मेरा एक सेशन मैंने आपको दिया था how to make notes for biology, और वो आपने ध्यान से देखा होगा और आगे आप नोट्स बहुत अच्छे बनाने वाले हैं और फिर मेरे साथ शेयर करने वाले हैं उन नोट्स को। और अगर आपने वो नहीं देखा है तो अभी जाकर देखना है, चैनल पर रिसेंटली ही अपलोड हुआ है, आपको मिल जाएगा। तो फटाफट से अब मुझे बताइए मैंगो को हम क्या कहते हैं? मैंगो को हम कहते हैं मैंजीफेरा, मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा इंडिका, और इस तरीके से हम लिखते थे, राइट। अच्छा अब मुझे बताओ कि ह्यूमंस को हम क्या कहते हैं, फटाफट से कमेंट्स में लिख के बताओ ह्यूमंस के लिए टेक्निकली बायोलॉजिकल नेम क्या है। सो it is, it is बहुत इजी है मैडम ये तो, होमो, होमो सेपियंस, होमो सेपियंस है ना। अच्छा तो फिर मुझे बताओ <coughs> सॉरी, फिर मुझे बताओ कि लायन को क्या कहते हैं, लायन का क्या नाम है?
Lion, what is it referred to as? ये मैं हटा दे रही हूँ, ये अभी आपके काम का नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए था, ठीक है। लायन का बायोलॉजिकली नेम क्या है? यस इट इज, अब याद करते चलना, Panthera, Panthera leo, Panthera leo, Panthera leo. कोशिश किया करो कि क्लास में ही चीजें याद हो जाएं और दोबारा हमको पढ़ने की जरूरत ही ना पड़े, ठीक है। ओके, देन पोटैटो को हम क्या कहते हैं, जो हम रोज खा रहे हैं, पोटैटो को हम क्या कहते हैं, जल्दी से बताइए। पोटैटो का बोटेनिकल नेम, यस। अच्छा ये दोनों नए हैं ना आज आपके लिए, तो आप हमें ये याद करके जाना है। देखते हैं कितने लोगों ने बुक पढ़ ली है ऑलरेडी, जल्दी से देख के बताओ, बुक में से देख के बता दो। सोलेनम, सोलेनम ट्यूबरोसम, यही बोलते हैं, सोलेनम ट्यूबरोसम। नाम लिखने का तरीका, क्योंकि हम बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के रूल्स पढ़ चुके हैं ना। अच्छा ये, ये कैपिटल जैसा लग रहा है क्या एस? किसी को ऐसा तो ना लगे कि भाई मैडम ने तो खुद ही गलत लिख दिया, गलत नहीं है, वो स्मॉल एस है, ठीक है। चलो अब इसमें से स्पीशीज कौन है आपको पता है? स्पीशीज को मैं हाईलाइट कर देती हूँ, ठीक है। स्पीशीज हैं इंडिका, किसकी? मैंगो में इंडिका स्पीशीज है। ह्यूमंस में होमोसेपियन में सेपियन स्पीशीज है, <coughs> लियो में पैंथेरा लियो में लियो स्पीशीज है, लायन में, पोटैटो में सोलेनम ट्यूबरोसम में ट्यूबरोसम उनकी स्पीशीज है। तो these highlighted ones are the species, these are the species, ठीक है। ये कौन है? स्पीशीज हैं। ऐसे ही यहाँ पर ये स्पीशीज हैं, तो आप मार्क करके रख लेंगे, ठीक है। So this is all about the concept of species. पहले आप इसको लिख लीजिए, yes, and then write this. All right, now the next is genus. Genus की अगर हम बात करना चाहें तो स्पीशीज आपको यहाँ दिख रही है, क्या आपको जीनस दिख रहा है? यस डेफिनेटली। हमने पढ़ा था बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के अकॉर्डिंग जब भी हम किसी ऑर्गेनिज्म का बायोलॉजिकल नेम देते हैं तो it is always the genus as well as the specific epithet, यानी कि जीनस का नाम और स्पीशीज का नाम। अगर आपको स्पीशीज दिख रही हैं तो यहाँ जीनस के नेम्स भी आपको बिल्कुल दिख रहे हैं। तो जीनस के नेम्स कौन से वाले हैं? ये मैंजीफेरा, होमो, पैंथेरा एंड सोलेनम, ये सब क्या हैं? जीनस हैं। और आपको पता है अगर हम सोलेनम की बात करें, जैसे पोटैटो को हम सोलेनम ट्यूबरोसम बोलते हैं, उसी तरीके से जो सोलेनम जेनरा है, सोलेनम जो जीनस है, इसके अंदर आपको पता है क्या क्या आता है? इसके अंदर आपको टोमेटो भी मिलेगा, पोटैटो भी मिलेगा, ब्रिंजल भी मिलेगा। और याद करने में डिफिकल्ट नहीं है क्योंकि ये आलू बैंगन टमाटर की सब्जी है। तो आलू बैंगन टमाटर सब कुछ जो है वो किसको बिलोंग करता है? To the Solanum. So how do you define genus? You define genus as group of related genera. उसके ऊपर यहाँ जो लिखा है मैं उस पर आती हूँ, but how do you define it? You define it as group of related species. Group of related species. कई सारी स्पीशीज जो एक जैसी हैं वो मिलकर के किसको बना रही हैं? जेनरा। तो ये कुछ एग्जाम्पल, जैसे अब ये बात समझना कि जैसे किंगडम है, फाइलम है, class, order, family, genus, species, sub species, तो आप उसमें प्राइमेटा, कार्निवोरा और सोलेनेसी और uh, क्या बोलते हैं ये सोलेनम, और ये जो सारे नेम्स हैं ना ये स्पेसिफिक है, आपको सबका याद नहीं करना है, बट जो एग्जाम्पल्स दिए हैं उनका याद करना है। So these examples are right from the NCERT, ताकि कुछ भी चीज़ मिस ना हो जाए। सो, अगर हम जीनस की बात करें तो मैंने अभी आपको पीछे बताया कि आप चेक कर सकते हैं, एनसीईआरटी को सामने रख के ही पढ़ना, तो एग्जाम्पल्स याद होते जाएंगे। सोलेनम में आता है पोटैटो, टोमेटो एंड ब्रिंजल। इसी तरीके से पैंथरा, तो हमारे अभी तो हमने यहाँ पे क्या लिखा था बेटा, Panthera leo. Panthera leo was what? The lion. लेकिन पैंथरा के अंदर लायन भी आता है, लियोपर्ड भी आता है और टाइगर भी आता है। तो lion, lion, leopard and tiger सब कुछ किसके अंदर आता है? पैंथरा के अंदर। तो कौन यहाँ पर जीनस है? ये है, these two are the genus, ये जीनस है, ठीक है, ये जीनस है। और किसका जीनस है? सोलेनम के अंदर पोटैटो, टोमेटो, ब्रिंजल। तो आपको क्या याद रखना है? पोटैटो, टोमेटो, ब्रिंजल, आलू टमाटर बैंगन की सब्जी सोलेनम, ठीक है, आलू बैंगन टमाटर की सब्जी इज सोलेनम। किस फैमिली में आते हैं? सोलेनम में। लायन, लेपर्ड, टाइगर जो है वो किस में आता है? पैंथरा में। तो ये examples exactly from the NCERT genus के लिए। And how do you define genus? It is group of related species. यानी कि अब आप देखो अगर, तो मान लें ये स्पीशीज ए है, ये बी है, ये सी है, तो अगर देखा जाए तो species A, species B, species C, तीनों ही स्पीशीज जो हैं वो एक ही किसके अंदर आती हैं? एक ही जीनस के अंदर आती है। That is what you call group of related species. इसी तरीके से जब हम स्पीशीज और जीनस के बाद नेक्स्ट फैमिली पे जाएंगे तो फैमिली के कुछ एग्जांपल्स देखेंगे, लेकिन how do you define family? Family is nothing but group of group of related genera, group of related genera. बहुत सारे जेनरा मिलकर के क्या बनाते हैं, एक फैमिली। तो जैसे सोलिनम है, पेट्यूनिया है, धतूरा है, ये सब मैंने अभी आपसे कहा था किस में आते हैं बेटा, सोलनेसी में आते हैं। सोलनेसी क्या है, इसकी फैमिली है, जो कि अभी आपको 11th में ही आपके मॉर्फोलॉजी वाले चैप्टर में, फिफ्थ चैप्टर में आपको पढ़ना है। सोलनेसी, फेबेसी, लिलिएसी, मालवेसी, ये सारी फैमिलीज हम वहाँ पे पढ़ते हैं। तो आलू बैंगन टमाटर वाली जो फैमिली है उसका जीनस भी सेम है, ऑब्वियसली फिर फैमिली भी सेम है। तो जीनस उसका क्या था, सोलिनम। फैमिली क्या है, सोलिनेसी। इसी तरीके से अगर हम पैंथरा और फेलिस को देखें तो उनकी फैमिली होती है बेटा फेलिडे, और अगर हम डॉग्स को देखें तो उनकी फैमिली होती है बेटा कैनिडे। तो फेलिडे, कैनिडे, कैनिडे डॉग्स की फैमिली है, ठीक है, और फेलिडे जो है वो पैंथरा और फेलिस की फैमिली है। पैंथरा में कौन कौन आता है, लायन, लिपर्ड, टाइगर सब आता है। अब आप रिलेट कर पा रहे हो। तो अभी हमने क्या किया था, हम ये बात कर रहे थे ना कि बहुत सारी स्पीशीज मिलकर के किसके अंदर आ रही थी, जीनस के अंदर। ऐसे ही जीनस का 1, 2 और 3 अलग-अलग जीनस मिलकर के किसके अंदर आते हैं, अलग-अलग जीनस मिलकर के आते हैं फैमिली के अंदर। ये बात समझ में आई? ओके, तो ये this is about the family. Next is your order. Order जो होता है it is, it is a group of related families. बहुत सारी फैमिलीज का एक ग्रुप है, ठीक है। जैसे अगर हम फेलिडे और कैनिडे, फेलिडे और कैनिडे हमने अभी पढ़ा, फेलि-, रिलेट करके याद रखोगे तो याद रहेगा। फेलिडे और Canidae, Felidae was the family of Panthera and Felis, और Canidae was the family of dog. तो ये दोनों मिलकर के एक ही, एक ही किस में मिलेंगी, ऑर्डर में मिलेंगी। And the order is called as Carnivora. कौन सा ऑर्डर है, कार्निवोरा, ठीक है। So this comes under the order Carnivora. इसी तरीके से मंकी, गोरिल्ला, गिब्बन, तीनों एक दूसरे से बहुत अलग हैं। तीनों ही किसके अंदर आते हैं, दे कम अंडर प्राइमेटा। और इजी, और इजी बनाने के लिए देखो, कार्निवोरा और प्राइमेटा ऑर्डर है। कार्निवोरा और प्राइमेटर में कौन आता है, प्राइमेटा में कौन आता है, जो आपने अभी फैमिलीज में पढ़े थे, जैसे कि Felidae, Canidae, monkey, gorilla, gibbon, ये सब कुछ आ गए। अब आप यहाँ से कार्निवोरा और प्राइमेटा को उठाओ और कार्निवोरा और प्राइमेटा को एक ही क्लास में डाल दोगे, ठीक है। तो Carnivora and Primata come under the same class Mammalia.
ऐसा क्या हुआ कि आपने इनको सेम क्लास में डाल दिया which was Mammalia. तो मैमेलिया में प्राइमेटा भी आ रहा है, कार्निवोरा भी आ रहा है। बेटा मैमेलिया के कुछ अपने कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जैसे मैमरी ग्लैंड्स का प्रेजेंट होना, अभी हम एनिमल किंगडम में पढ़ेंगे, मैमरी ग्लैंड्स का प्रेजेंट होना, स्किन पे हेयर का होना, ये अगर कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टर्स आपको सब में मिलेंगे तो फिर वो मैमेलिया में आएंगे, बट उसमें भी अपने अपने ग्रुप्स हैं। तो मैमेलिया, अ, जो है उसके अंदर कौन आ रहा है, कौन से एग्जाम्पल्स आएंगे, प्राइमेटा और कार्निवोरा। ये मैं याद करने के लिए बता रही हूँ, याद करने के लिए, ठीक है, ध्यान से देखना। स्पीशीज में आपने देखा, स्पीशीज के हमने एग्जाम्पल लिए, स्पीशीज का जब एग्जाम्पल हम याद करते हैं तो हमें जीनस और स्पीशीज दोनों के एग्जाम्पल्स याद हो जाते हैं। ये बात समझ में आ गई, ठीक है। फिर हमने स्पीशीज के बाद जीनस के एग्जाम्पल्स देख लिए थे, सोलेनम और पैंथेरा। पैंथेरा और सोलेनम में आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो ना, उनको उठाओ और कहाँ का एग्जाम्पल बनाओ, एक बड़ा ग्रुप बनाओ जो है फैमिली। तो आपने सोलेनम, पेटूनिया, धतूरा उठाया और किस में डाला, सोलेनेसी फैमिली में। फेलिडे और कैनिडे आपको मिले। फेलिडे कैनिडे को उठाया तो आपने किसमें, किसमें डाला, कार्निवोरा में। तो कार्निवोरा आपको क्या मिल गया, एक ऑर्डर मिल गया। मंकी, गोरिल्ला, गिब्बन किसमें आ गया, प्राइमेटा। यहां से कार्निवोरा प्राइमेटा को उठाया तो आपने किसमें डाल दिया, मैमेलिया क्लास में डाल दिया। क्लास से उठाएंगे तो यहाँ पे किस में डाल देंगे हम, फाइलम में। तो यहाँ पे हमने बोला था group of related families is order, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, group of organisms, group of organisms belonging to, uh, belonging to the same order, belonging to the same order. बहुत सारे ऑर्डर में आने वाले ऑर्गेनिजम्स, uh, जो है वो आपने किस में डाल दिए, इस मैमेलिया में। Then you come to phylum. तो फाइलम में देखो, अगर हम फिशेस की बात करें, अब इसको सिर्फ याद करने के लिए नहीं, लेकिन इमेजिन करो, फिश इमेजिन कर लो, फिश है, कुछ एम्फीबियंस हैं जो लैंड और वाटर दोनों में रह रहे हैं, कुछ रेप-, रेप्टाइल्स हैं जो ज़मीन में ही रेंग कर चल रहे हैं, फिर कुछ बर्ड्स हैं जो आसमान में उड़ रहे हैं, और फिर कुछ मैमल्स भी हैं जैसे कि हम। हम इन सबको मिलाकर किस में रख देते हैं, एक अकेले ग्रुप में रख देते हैं जिसको हम कहते हैं कॉर्डेटा। जिसको हम क्या कहते हैं, कॉर्डेटा। अब ये बेसिकली एक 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 का फीचर हम किस में पढ़ने वाले हैं, हम अपने यस अगेन एनिमल किंगडम वाले चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। लेकिन फिशेस में, एम्फीबियंस में, रेप्टाइल्स में, बर्ड्स में, मैमल्स में, सब में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। और अगर इन सब में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं तो फिर इनको आपने एक ही ग्रुप में कैसे डाल दिया, ऐसा क्या हुआ कि आपने एक ही ग्रुप में डाल दिया? तो इनके पास कुछ कॉमन फीचर होता है। इन सबके पास क्या होता है, कुछ कॉमन फीचर होता है। वो कॉमन फीचर एक मैं आपको बताती हूँ, दूसरा आप मुझे बताना। कॉमन फीचर है presence of Presence of notochord, notochord का होना, ठीक है। और दूसरा कॉमन फीचर क्या आप मुझे बता सकते हो? वैसे तो मुश्किल है, लेकिन अगर आपने कभी कहीं पढ़ा होगा या आपके स्कूल में ये चैप्टर हुआ होगा या फिर आप अगर ड्रॉपर बैच से हैं तो आपने ये डेफिनेटली पढ़ा होगा और ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। क्या है दूसरा? दूसरा is dorsal hollow neural system. अगर ये दोनों चीजें, ये दोनों फीचर्स प्रेजेंट हैं तो इस, ये दोनों फीचर्स जिनमें भी होंगे वो सारे ऑर्गेनिज्म सेम फाइलम में आएँगे, दैट इज कॉर्डेटा। तो फिश, एम्फीबियन, रेप्टाइल, बर्ड्स और मैमल्स में आपको क्या मिलता है? The, these are the classes comprising animal like fishes, amphibians, reptiles, birds and mammal that belong to phylum Chordata, जिसमें आपको देखने को मिलता है presence of notochord and dorsal hollow neural system. अगर आपको ये दोनों कैरेक्टर्स, ये दोनों कैरेक्टर्स मिलते हैं जिन भी ऑर्गेनिजम्स में, तो उन ऑर्गेनिजम्स को आपने उठाकर किस में रख दिया बेटा? उन ऑर्गेनिजम्स को हमने रख दिया कॉर्डेटा में, जो कि हम अपने एनिमल किंगडम में कंप्लीटली पढ़ेंगे। अच्छा, अब आपने जितने भी फाइलम हैं, अच्छा एक चीज याद रखिएगा, किंगडम, फाइलम, तो मैंने आपको बताया था कि जब भी आप एनिमल्स की बात करते हो तो वहां पर हम वर्ड यूज करते हैं फाइलम, लेकिन जब भी आप प्लांट्स की बात करते हैं तो वहां पर हम क्या वर्ड यूज करेंगे इंस्टेड ऑफ फाइलम? ओ ओ, वहां पर हम यूज करेंगे वर्ड डिवीजन, वहां पर हम यूज करेंगे डिवीजन। प्लांट के केस में हम बोलेंगे kingdom, division, class, order, family, और यहां पर हम क्या बोलेंगे? किंगडम, फाइलम, क्लास, ऑर्डर, ठीक है। चलिए, सो अब आता है नेक्स्ट सबसे बड़ी कैटेगरी, दैट इज किंगडम, जिसमें आता है प्लांटे और एनिमेलिया। यहीं से हमने बात चालू करी थी, तो अब तो आपको ये, आ, याद ही है कि प्लांटे में कौन आता है? All, all the types of plants fall into this category, fall into this category. And animals में प्लांट के अलावा जो रह गया है animals, so all kind of, all kind of animals fall into this कैटेगरी, ठीक है। और हम इसको डिफाइन कैसे कर सकते हैं? डिफाइन हम ऐसे कर, कह सकते हैं कि इसमें सबसे ज़्यादा जो आपको देखने को मिल रहा है वो बड़े कॉमन, बड़े कॉमन तो नहीं बोलेंगे, बड़े जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो यहाँ पर आप कंसिडर करते हो बेटा हमेशा जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। दूसरी बात, this is the highest, highest category, this is the highest category जहां पर ज्यादा जनरल कैरेक्टर्स आपको देखने को मिलते हैं। So this is all about family. अब हम एक बार और मैं आपको यही याद हो जाए इसीलिए बोलना चाहूँगी, हमने बात चालू करी थी स्पीशीज से। स्पीशीज में जो एग्जाम्पल्स आप लोगे, मैग्नीफेरा, Mangifera indica, Panthera leo, Homo sapien, Solanum tuberosum, इसमें से इंडिका, सेपियंस, लियो, ट्यूबरोसम सब क्या हैं बेटा? स्पीशीज हैं। जीनस कहाँ है? मैंजीफेरा, होमो, पैंथेरा, सोलेनम, ये सब हैं आपके जीनस। अब आपने जीनस को तो निकाल लिया, वो एग्जाम्पल्स आपको याद हो गए। अब जीनस का जो ग्रुप होगा वो किस में आए जी, अलग अलग जीनस को किस में डालोगे आप? एक फैमिली में। तो सोलेनम, पेट्यूनिया, धतूरा सोलेनेसी फैमिली में आते हैं। सोलेनेसी फैमिली से फिर आगे जाओगे तो सोलेनेसी के अंदर कौन कौन आया, आया था? आलू, बैंगन, टमाटर, है ना, वो वो वाला एग्जाम्पल। फिर फेलिडे और कैनिडे, फेलिडे में पैंथेरा मिलेगा और फेलिस मिलेगा, कैनिडे में डॉग्स मिलेंगे। आपने फेलिडे और कैनिडे को उठाया और एक साथ रख सकते हो कार्निवोरा में। इसी तरीके से प्राइमेटा में मंकी, गोरिल्ला, गिब्बन सब आ जाएंगे, ठीक है। अच्छा, क्लास आ गई मेमेलिया। मेमेलिया में प्राइमेटा और कार्निवोरा, जो आपने यहाँ ग्रुप बनाए थे कार्निवोरा प्राइमेटा, ये एक ही, एक ही क्लास में है और उनकी क्लास कौन है? मेमेलिया। देन फाइलम में आप अलग अलग ऑर्गेनिज्म जो अलग अलग हैबिटेट में रह रहे हैं, अलग अलग तरीके से रह रहे हैं, उन सबको रख रहे हो, लेकिन क्यों? बेस्ड ऑन सम वन और टू स्पेसिफिक कैरेक्टर्स। और वो कैरेक्टर्स का एग्जाम्पल हमने यहाँ कौन कौन लिया था? Fishes, amphibians, reptiles, birds, mammals, सबके अंदर क्या प्रेजेंट है? नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, और साथ में क्या प्रेजेंट है? डोर्सल हॉलो न्यूरल सिस्टम। तो ये अगर दो फीचर्स मिल गए तो you will consider it into Chordata. तो एनिमल्स में हम फाइलम बोलते हैं, लेकिन जब प्लांट्स की बात आती है तो we use word division instead of phylum. Then kingdom, तो बड़ा किंगडम, सबसे बड़ा जो ग्रुप होता है दैट इज किंगडम प्लांटे, जिसमें सारे दुनिया के प्लांट्स आ जाएंगे, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, everything, जो हम आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ने वाले हैं। और फिर एनिमल्स में दुनिया में रहने वाले हर काइंड के animals, every animal will fall into the category of Animalia itself, क्योंकि बहुत least common characters, general characters ज़्यादा, तो जनरल कैरेक्टर्स मिलेंगे, हाईएस्ट कैटेगरी होती है।
अब चैप्टर के एंड में आपको एक टेबल दिया हुआ है which is very important, जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आपको प्रॉब्लम नहीं होगी समझने में। जैसे यहाँ पर आपको दिया हुआ है कॉमन नेम, यानी कि कॉमनली ये ऑर्गेनिज्म क्या कहलाता है कॉमन, कॉमन टर्म्स में, बायोलॉजिकल यानी कि साइंटिफिक नेम्स। फिर दिया हुआ है क्लास, फैमिली, ऑर्डर, ठीक है, sorry genus, family, order, class, phylum और डिवीजन। फाइलम और डिवीजन क्यों लिखा है? क्योंकि प्लांट का एग्जाम्पल भी मिलेगा और एनिमल का एग्जाम्पल भी मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले हम अपन, अपने आप से चालू करते हैं मैन। तो मैन में बायोलॉजिकल नेम इज होमोसेपियन। तो जीनस कौन हो गया? होमो। और स्पीशीज कौन हो गई? सेपियन। हम पढ़ के आए हैं, तो होमो हो गया हमारा जीनस और सेपियन हमारी स्पीशीज है। ओके, तो स्पीशीज तो हमने यहाँ मेंशन ही नहीं करी है, है ना, क्योंकि हमने नाम लिख दिया तो हमें ऑलरेडी पता है। फैमिली में कौन सी फैमिली में आते हैं? ह्यूमंस होमिनिडे में आते हैं। किस में आते हैं? होमिनिडे। प्राइमेटा, मैमेलिया पढ़ा था, प्राइमेटा क्लास मैमेलिया। फिर कॉर्डेटा, हमारे पास क्या है? दोनों चीजें, दोनों फीचर है ना, नोटोकॉर्ड वाला और डॉर्सल हॉलो न्यूरल सिस्टम वाला। अच्छा, इसके बाद ये कौन से वाले किंगडम में जाएगा? तो किंगडम हो जाएगा हमारा, किंगडम हो जाएगा हमारा एनिमेलिया। ऐसे ही हाउस फ्लाई, मस्का डोमेस्टिका, तो मस्का जो है वो आपका जीनस है, डोमेस्टिका जो है वो आपका स्पीशीज है। तो स्पीशीज को छोड़ दो, मस्का से चालू किया तो होमिनिडे फैमिली है, ऐसे ही मस्किडे फैमिली है, और ऑर्डर में प्राइमेटा और डायप्टेरा। ऐसे ही क्लास, जैसे वो मैमेलिया थे, मैमल्स की क्लास, ये इंसेक्टा है, इंसेक्ट की क्लास। ऐसे ही इंसेक्ट सारे किस में आते हैं? फाइलम इसका क्या हो जाएगा? आर्थ्रोपोडा हो जाएगा। अब इसमें आपको धीरे-धीरे ना कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी, कुछ कॉमन चीज़ मिलेगी, वो हम इसी टेबल में डिस्कस करेंगे तो आपको ज़्यादा स्पेसिफिकली समझ में आएगा। अब आप ढूंढना क्या एक जैसा मिल रहा है, ठीक है। मैंगो की अगर हम बात करें, मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा क्या है? जीनस, इंडिका क्या है? स्पीशीज, मैंजीफेरा जीनस, एनार्कार्डियसी जो है ये इसकी फैमिली है, एनाकार्डियसी फैमिली। और सेपेंडेल्स ऑर्डर में आता है, डाइकॉट होता है जहां पर दो कॉटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं। ये धीरे धीरे याद होगा, डाइकॉट मोनोकॉट क्या होता है, थोड़ा बहुत नॉलेज आपको होगा, बाकी सारा धीरे धीरे विद दी चैप्टर्स इंप्रूव हो जाएगा, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, यस, कीप ऑन स्टडिंग। और फिर एंजियोस्पर्म, एंजियोस्पर्म मैंने आपसे कहा था सारे plants, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, सब किस में आते हैं? प्लांट्स में। तो फिर वहां पर एंजियोस्पर्म वाला ग्रुप है ये। अब ये किसमें, इसका किंगडम क्या हो जाएगा? किंगडम हो जाएगा प्लांटे। ऐसे ही वीट और तुलसी, तो वीट में, वीट को हम कहते हैं ट्रिटिकम एस्टिवम, और ट्रिटिकम क्या है? जीनस है, एस्टिवम क्या है? स्पीशीज है।
अब ट्रिटिकम तो जीनस है, फैमिली कौन सी है? पोएसी। और ऑर्डर कौन सा है? पोएल्स। क्लास कौन सी है? जैसे ये डाइकॉट थी तो ये मोनोकॉट है, ये एंजियोस्पर्म थे, ये भी एंजियोस्पर्म है, तो एंजियोस्पर्मे इसका क्या है? Division. Angiospermae is the division. तुलसी की अगर हम बात करें तो अब आज तक हमें नहीं पता था, लेकिन आज के बाद हमें तुलसी का नाम याद होना चाहिए। मम्मी बोलेंगी शाम को तुलसी में दिया दीपक लगा के आना है, तो तुम बोलना ऑसिमम स्कैंटम में दीपक लगा के आना है, ठीक है। तो तुलसी को हम कहते हैं ऑसिमम स्कैंटम। ऑसिमम स्कैंटम जो है उसमें ऑसिमम जो है वो क्या है? जीनस है, और स्कैंटम जो है वो क्या है? स्पीशीज है, है ना। तो ऑसिमम और लैमिनेसी फैमिली होती है, लैमिनेल्स ऑर्डर है, डाइकॉटिलिडन है और एंजियोस्पर्म्स हैं ये। इनके बाद अगर हम इसके बाद भी आगे जाना चाहें इसमें तो फिर क्या आ जाता है बेटा? किंगडम आ जाता है। तो ये दोनों कौन से किंगडम में है? एनिमल। ये तीनों किस में है? प्लांटे में है, ठीक है। दूसरी चीज, जब भी आप फैमिली, फैमिली का नाम देखोगे तो फैमिली में आपको क्या मिलता है? डी ई लिखा हुआ मिलता है, ए ई मिलता है, ठीक है। फैमिली में आपको क्या मिलेगा? ए ई लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। एनाकार्डियसी, पोएसी, लैमिनेसी, मस्किडेई, होमिनिडेई, ए ई मिलता है, ठीक है। और, अ, फैमिलीज में भी, फैमिलीज में भी क्या होता है? एसी फैमिली में आप याद कर लो, यहाँ पर लिख के लिख कर ही रख लेना, यहाँ पर लिख कर ही रख लेना, एसी यूजुअली लिखा हुआ मिलता है हर फैमिली में। So that is all about today's topic. I hope आप रिलेट कर पाएंगे। मैं मानती हूँ एग्जाम्पल्स जितना भी है वो हमने बुक से तो हमने ले ही लिया, बट मैं मानती हूँ उसे याद करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट मैंने आपको एक ट्रिक बताई है, अगर आप उस तरीके से लिख के याद करोगे तो आपको डेफिनेटली जल्दी याद हो जाएगा, है ना। रिलेट करके याद करने से बहुत जल्दी आप याद कर पाएंगे। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, लेकिन, लेकिन जाने से पहले इस बात को बिल्कुल मत भूलना कि ये सारे नोट्स आपको हमारे जो हमने यहाँ लेक्चर में बनाए ना बेटा, ये सारे नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। तो टेलीग्राम चैनल पर जाने के लिए कहाँ से जाना है, लिंक जो है वो दी हुई है डिस्क्रिप्शन में। और आपको साथ-साथ क्या मिलता है, आपको definitesuccesspathshala के प्लेटफॉर्म पर online lectures, free videos, study material, notes, everything is available free of cost. अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe before going, right? And you can also contact us on our contact number जो आपको यहाँ शेयर किया हुआ है। Don't forget to like, share and subscribe. मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, take care, keep studying, bye bye.